हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अभी ना मेरी कुछ तबीयत सही नहीं थी जब से मैं शादी से आई हूँ, तो इसीलिए Video मैं नहीं डेली अपलोड कर रही थी। और अब थोड़ा सा सही हुआ है, रोज़ डेली दो इंजेक्शन लगवाना पड़ता है और दवाई खानी पड़ती है सुबह शाम दोपहर में, तो खांसी कुछ ज़्यादा आ रही है अभी भी, तो इसीलिए। तो अभी ना मैं, मैंने सोचा चलो मैं कितने दिन हो गए हैं आप लोगों से बातें नहीं की हैं, तो मैं Video अपलोड कर देती हूँ। तो अभी ना एकदम जो सुबह का काम था वो मेरा हो गया है और ये दोबारा मैं झाड़ू लगा रही हूँ पोछा ओछा लगाने के लिए। तो यहाँ पर ना मैं इस टाइम ठंडी का मौसम है तो मैं रोटियाँ चूल्हे पर ही सेकती हूँ और फिर उसको मैं मिट्टी से पोत भी देती हूँ जब चूल्हा ठंडा हो जाता है। तो अभी मुझे झाड़ू पोछा करना था, तो फिर मैंने देखा कि चूल्हा एकदम ठंडा हो गया था, तो मैंने उसको मिट्टी से पोत दिया है। और मेरी बेसिंग भी काफ़ी ज़्यादा गंदी थी क्योंकि इस टाइम तबीयत ठीक नहीं थी, तो मैं आ, मतलब कुछ भी अच्छे से मेरा काम नहीं हो पाता था, मन नहीं लगता था। बस सुबह का जो खाना पानी वगैरह था वही हो पाता था। अंश का होमवर्क, अंश को नहलाना, कपड़े चेंज करना, धुलना, बस इतना सारा ही काम हो पाता था। तो फिर आज मैंने बेसिंग अच्छे से साफ़ की है क्योंकि आज थोड़ी तबीयत सही लग रही थी, तो बेसिंग मैंने अच्छे से बढ़िया साफ़ कर दिया है। और यहाँ पर जितने भी ये नल लगे थे इनको भी मैंने साफ़ क्लीन कर दिया है। और बताएं ये आंगन में लगा है बेसिंग, तो बहुत जल्दी आंगन से जो छत छत वाला आंगन है वहाँ से बहुत जल्दी धूल आ जाती है, तो ये बहुत जल्दी ही गंदा हो जाता है। मुझे दूसरे या फिर तीसरे चौथे दिन में एक बार तो बेसिंग साबुन से धुलना ही पड़ता है। तो इसी वजह से अगर ये अंदर हो, आंगन ना हो, तो फिर इतनी जल्दी गंदी ना हो। और झाड़ू तो मैंने पूरे घर में लगा ही लिया था, फिर मैंने यहाँ पर पोछा मैं लगा लूँगी। और पोछा तो मैं इस टाइम लगा लेती थी, जब मैं चूल्हा पोतती थी तो हल्का सा ऊपर से ही मैं गीले कपड़े से पोंछ देती हूँ, जिससे कि घर मतलब गंदा गंदा सा ना लगे, क्योंकि तबीयत तो ख़राब है पर कोई भी घर आ सकता है तो उसको थोड़ी ना पता है कि घर क्यों गंदा है, तबीयत ख़राब है या ऐसे ही। तो इसलिए वजह से मैं पोछा डेली लगा लेती थी। और अभी ना यहाँ पर ये जो स्टूल था इस पर कंस कल अंश चाय पी रहे थे, तो फिर थोड़ी सी चाय गिर गई थी, तो फिर मुझे लगा कि मैं इसको थोड़ा सा ब्रश से रगड़ कर साफ़ कर दूँ आंगन में ही, और बस पोछा मेरा लग जाएगा। फिर उसके बाद ये स्टूल वगैरह धुल दूँगी। आंगन आंगन में भी पोछा ही लगाऊंगी, धुलूँगी नहीं, बस बेसिंग के पास का जो एरिया है उसको मैं ब्रश से रगड़ कर अच्छे से साफ़ कर दूँगी।
और फिर मैं यहाँ पर जो आँगन के, मैंने आँगन में पोछा लगा लिया है, आँगन के पास मैं धुल दूँगी। और फिर मैं अंश को भी नहलाया था और मैंने भी कपड़े चेंज किए थे, मैं नहाई नहीं थी क्योंकि वैसे ही तबीयत ख़राब है, इस वजह से बस कपड़े चेंज किया था। क्योंकि पोछा, झाड़ू पोछा सफाई करने के बाद अगर ऐसे ही रहो तो फिर अच्छा नहीं लगता है, गंदा गंदा सा लगता है। और मेरा ये तो ये रूटीन ही है कि सुबह उठकर बस खाना ही बनाना होता है, क्योंकि हस्बैंड पूरा खाना ऑफिस लेके जाते हैं लंच, तो इस वजह से मेरा झाड़ू पोछा सुबह नहीं हो पाता है, मैं बाद में करती हूँ। तो फिर कपड़े चेंज कर लेती हूँ या फिर नहा लेती हूँ। तो साथ में मैंने अंश को नहला भी दिया था गर्म पानी से, क्योंकि अभी ना मैं भी गर्म पानी से ही मॉर्निंग में नहाती हूँ और अंश को भी गर्म पानी से ही नहलाती हूँ। तो अब मैं अंश को एकदम रेडी कर दूँगी, क्योंकि चार बजे से अंश को ट्यूशन जाना होता है और लगभग दो बज गया है। तो अभी मैं अंश को एकदम रेडी कर दूँगी। और अंश की एक आदत है, जब उसको तेल लगाऊँगी या फिर कपड़े पहनाऊँगी तो वो चारपाई पे इतना उचकेगा कि मुझे गुस्सा आने लगती। मैं कहती हूँ फटाफट से पहन लो, उसके बाद आराम से खेलो। तो अभी ना मैं धूप में ही ज़्यादा वक्त मेरा टाइम बीत जाता है, जब नहाने वगैरह करने के बाद आ जाती हूँ। और बस अब अंश रेडी हो गए हैं, मैं इनको हाफ स्वेटर पहना दूँगी, नीचे है, फिर ये आराम से थोड़ी देर खेलेंगे। फिर शाम के टाइम जब ट्यूशन जाना होगा तो एक फुल स्वेटर पहना दूँगी और टोपा लगा दूँगी और सॉक्स पहना दूँगी। तो बस अंश की तैयारी हो गई है, मैं बाल इनके नीचे खींच दूँगी और मैं भी थोड़ा सा अपना हुलिया भी सही कर लेती हूँ, थोड़ा तेल वेल लगा लेती हूँ। तो ठंडी के टाइम ना हम लोग नारियल तेल ही यूज करते हैं। तो अंश मतलब सारे लोग जितने लोग हैं, हम लोग चार पांच लोग घर में, सभी लोग नारियल तेल ही यूज करते हैं और बढ़िया भी रहता है। नारियल तेल लगा लो, सुबह लगा लो तो फिर पूरा चौबीस घंटा फुर्सत रहती है। अगर ये मॉइस्चराइज़र क्रीम वगैरह लगाओ तो ये बार बार लगाना पड़ता है। तो ये नारियल तेल हम लोग यूज करते हैं, फेस पे भी लगा लेते हैं और पूरे स्किन बॉडी मतलब नारियल तेल ही यूज करते हैं, कि बार बार का झंझट नहीं रहता है। और मैं ना अभी इस टाइम थोड़ा अपने पैरों पर ध्यान नहीं दी तो एड़ियाँ ना जो थी हल्की हल्की सी क्रैक।
तो ये देखिए यहाँ पर ये फैले हुए हैं।
पपीता। तो ये कच्चे पपीता थे, फिर उनको उबाला गया है नमक डाल के और फिर मैं इनको सुखा रही हूँ, इसका अचार बनाना है। तो ये जब तक खूब सूख जाएंगे फिर सिरका जो विनेगर होता है सिरका, उसमें इसको डाल देंगे और फिर नमक मिर्चा जो भी डालना होता है मसाला अचार वाला वो सब डाल देंगे। तो ये पपीता का अचार ना खाने में भी बहुत टेस्टी होता है और पेट के लिए फ़ायदेमंद भी होता है। और यहाँ पर ना मैंने लाल मिर्च भी आज धूप में डाली है, क्योंकि जो मसाला वाला मेरा डब्बा था लाल मिर्च का, उसमें लाल मिर्च थोड़ी सा थोड़ा सा ही बचा है पाउडर, और ये रखे हुए थे तो इनको मैंने धूप में डाला है और इसके जो वो टिम्बुए थे उसको मैंने तोड़ दिया है और ये आज सूख जाएंगे, फिर मैं इन, इनको मिक्सी जार में पीस लूँगी। तो इस तरह से मैं मसाले सारे घर पर ही पीसती हूँ। गरम मसाला है, लाल मिर्च है, धनिया पाउडर है और जीरा पाउडर है, ये सारी चीज़ें मैं घर पर ही पीस लेती हूँ। मार्केट से मैं साबुत मंगवाती हूँ और फिर घर पे इसका पाउडर बना लेती हूँ।
तो अभी ना मैं थोड़ा सा यहाँ पर धूप में लेटी हुई हूँ और ये चारपाई है, चारपाई पूरी टूट गई है, ये देखिए, पर एक लोग या दो लोग बन जाता है। तो इसको मैं धूप में डाल के रखती हूँ, जब धूप में मेरा मन करता है बैठने के लिए तो मैं यहाँ पर आ जाती हूँ, ये तो थोड़ी देर बैठती हूँ। और क्योंकि नीचे ना काफ़ी ठंड लगता है और जब धूप में रहो तो गर्मी लगती है, तो इसीलिए थोड़ी देर बैठती हूँ, ज़्यादा देर नहीं बैठती हूँ। और मुझे ना अभी नीचे जाना है, खाना खाना है, बाल वगैरह बांधना है और थोड़ा सा सिलाई भी करना था, पर टाइम पूरा झाड़ू पोछा में ही बीत गया है। दलिया मैंने पीसा था उसको भी भुनना है, लाल मिर्च पीसना है, आज बहुत सारे काम हैं, तो मैं आज सिलाई का काम नहीं करूँगी, मैं ये सारे काम कर लूँगी। और तो अभी मैं नीचे जाऊँगी तो खाना खाऊँगी। और इस टाइम ना मैं चूल्हे पर ही रोटियाँ सेक लेती हूँ, तो शाम को मुझे नहीं सेकना पड़ता है। गैस पे सेकती हूँ तो शाम को भी बनाना पड़ता है और सुबह भी बनाना पड़ता है, दोनों टाइम बनाना पड़ता है। <coughs> अभी ना मेरी खांसी ठीक नहीं हुई है, इसीलिए मैं Video नहीं बना रही थी, ब्लॉगिंग नहीं कर रही थी। मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी, सर्दी जुकाम बुखार था, खांसी इतनी ज़्यादा आ रही है पूछो मत। और मैं चावल लगातार खाती रहती हूँ और आज मैं चावल नहीं खाऊंगी, कम से कम पाँच छः दिन चावल नहीं खाऊंगी तो शायद मेरी खांसी ठीक हो जाए। और सुबह ना मैंने अदरक को भूनकर खाया था और लौंग भी खाई थी कि जिससे खांसी ना आए।
अभी भी थोड़ा थोड़ा गला अजीब है मतलब दू, दूसरे तरह का है। पूरा गला एकदम ना बैठ गया था और रात इतनी तेज़ धूप है, बहुत तेज़ धूप है। तो चलते हैं नीचे नीचे जो काम है उसको ख़त्म करती हूँ, उसके बाद देखती हूँ कितना टाइम मिलता है, फिर क्या करना है।
तो फिर उसके बाद हम लोग खाना वगैरह खाने के बाद फिर मैं सारे कपड़े छत से ही फ़ोल्ड करके नीचे लेकर आई थी। तो अपने जो मेरे रूम वाले कपड़े थे वो मैं अपने रूम में लाकर अलमारी में लगा देती हूँ और बाकी जो मम्मी के हैं वो उनके यहाँ रख देती हूँ। तो छत पे ही मैं फ़ोल्ड कर लेती हूँ धूप में ही बढ़िया। और ये अंश की बेल्ट थी तो इसको मैंने टांग दिया है। तो अब ना मैं थोड़ा सा अपने पैरों पर ग्लिसरीन लगाऊंगी, क्योंकि मैंने बताया था ना कि मैं इस समय अपने पैरों को ध्यान नहीं दे पाई हूँ, तो थोड़ा सा चिटिक गया थे और जो एड़ियाँ थी तो इस पर मैं ये ग्लिसरीन लगाती हूँ। तो ये जो पेवर ग्लिसरीन आती है उसमें मैंने गुलाब जल थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ और फिर इस तरह से मैं लगाकर और ग्लिसरीन लगाकर फिर तुरंत मोज़े पहन लेती हूँ। तो इस तरह से एड़ियाँ एकदम चिकनी हो जाती हैं। अगर दो तीन दिन आप लगातार ऐसा करते हैं, किसी भी टाइम आप कर लीजिए, अगर रात में लेटने से पहले थोड़ी देर लगाकर थोड़ी देर के लिए मोज़ा पहन लीजिए और फिर छोड़ दीजिए, फिर थोड़ी देर बाद आप निकाल भी सकते हैं, क्योंकि रात में तो मोज़े पहनकर सोना नहीं चाहिए, डॉक्टर मना करते हैं। तो इस तरह से एड़ियाँ एकदम चिकनी और बहुत ही सॉफ्ट हो जाती हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की बाय बाय।